हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके साथ बहुत ही आसान डिजर्ट की रेसिपी शेयर करेंगे। चलिए तो बनाना हम शुरू करते हैं। इसके लिए हम एक बाउल लेंगे, उसमें ये हमने एक तिहाई कप चावल लिया है। चावल आप कोई सा भी ले सकते हैं। चावल को धुल लेते हैं। दो तीन बार आप इसे अच्छे से धुलकर साफ़ कर लीजिए और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर आधे घंटे के लिए इसे रख देते हैं हम। और ये डिजर्ट हम गाजर से बना रहे हैं। यहाँ पर हमने दो लाल गाजर ली हैं। गाजरों को हम छील लेते हैं और इन्हें हम ग्रेट कर लेंगे। हम लाल वाली मीठी गाजर का यूज़ कर रहे हैं। गाजर हमने ग्रेट कर ली और पानी भी, चावल भी हमारा अच्छे से फूल गया है। अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे। पानी के साथ ही चावल को हम जार में डाल देंगे। और ये तीन चार इलायची है जिन्हें हमने छील लिया है, इसको भी हम डाल देते हैं और इसको बारीक पीस लेंगे हम। ये देखिए, बिल्कुल बारीक हमने चावल को पीस लिया है। इधर हमने दो कप दूध रखा है। दूध में उबाल आने देते हैं। दूध में उबाल आ चुका है। अब जो चावल हमने पीस कर रखे थे उसे हम दूध को चलाते हुए डाल देते हैं। और चावल डालने के बाद आप इसे लगातार चलाते हुए पका लीजिए। इसमें चावल पड़ा है, बहुत जल्दी दूध हमारा गाढ़ा होने लगेगा। तीन से चार मिनट में ही आप देखेंगे कि दूध काफ़ी गाढ़ा हो रहा है। और इसको आप नीचे तले तक कंचली ले जाते हुए चलाइएगा, क्योंकि चावल नीचे बैठ जाता है। और यदि आप इसे चलाएंगे नहीं तो हमारी जो डिजर्ट बनेगी उसमें जले की महक आने लगेगी। ये देखिए, हमें मुश्किल से तीन चार मिनट हुआ और देखिए हमारा दूध काफ़ी गाढ़ा सा हो गया है। इसे हमने पूरा आठ मिनट तक पका लिया है और दूध काफ़ी गाढ़ा है। चावल हमारा इसमें अच्छे से पक चुका है। ये देखिए, जब ये दूध और चावल हमारा इतना गाढ़ा हो जाए, ये देखिए इस तरह से, तब इसमें हम चीनी डाल देंगे। यहाँ हमने एक बॉल चीनी डाल दी है। आप अगर ज़्यादा मीठा खाते हैं तो चीनी थोड़ी सी ज़्यादा कर सकते हैं। चीनी को भी चलाते हुए मिक्स करेंगे। जब हम इसमें चीनी डालेंगे तो ये बैटर थोड़ा सा पतला हो जाएगा। एक बार चलाते हुए चीनी घुल जाने तक हम इसको पकाएंगे। अब ग्रेट की हुई गाजर हम इसमें डाल देंगे और चलाते हुए इसको मिक्स करेंगे। दो मिनट के लिए हम इसको चलाते हुए इसी तरह से पका लेंगे। दो मिनट में ही गाजर बढ़िया से पक जाएगी। दो मिनट से ज़्यादा गाजर को हम नहीं पकाएंगे। और लीजिए, हमारी एक झटपट से स्वीट डिश बनकर तैयार हो गई। ये दिखने में जितनी अच्छी लग रही है, खाने में ये उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। चलिए तो अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। ऊपर से थोड़े से पिस्ते और बादाम डाल देते हैं। इतनी डिजर्ट छः लोगों के लिए पर्याप्त है। आप इसे चाहें तो गर्मा-गर्म खाइए, नहीं तो आप फ्रिज में ठंडा करके भी इसे खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगती है ये रेसिपी। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और यदि रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.